असलाम उलेकुम प्रीनाइन कैसे हैं अब उमीद करते हैं आप खेरियस से होंगे आज आपका बेटा चैप्टर नंबर वन से पेज नंबर एट का टॉपिक है सिंबल्स ओफ फ्लोचार्ट तो इसको डील करेंगे चलिए स्टार्ट करते हैं पहला सिंबल हमारे पास एक एरो ह इसको फ्लोचार्ट पिटा बोलते हैं इटिस दुट्र मिन दना फ्लोचार्ट यह फ्लोचार्ट में स्टेप्स के फ्लोच को मतीं करता है किस सिंबल हो ऋरगा उपर से नीचे की तरफ या दायें से बाइं की तरफ या बाइं of a flow chart ये किसी भी flow chart का शुरू और आखर मतयन करता है तीसरा है ये rectangle shape है इसका नाम process होता है it represents operations to change value इसका काम क्या होता है कि ये represent करता है operation में जितनी values change हो रही होती है तीसरा बिटा ये diamond shape भी कहलाता है इसको decision का नाम दिया जाता है it shows a conditional operation that determines which one of the two paths to take ये ये बताता है कि किसी operation में कौन सा path select करना है अगर किसी जगा पर yes or no का मतयन करना जरूर हो तो आप decision making को इस्तेमाल करते हैं the operation is commonly yes or no question और are true or false test तो दो ही सूर्थे होती है yes or no या true or false किसी statement के लिए तीसरा ये एक parallelogram type है इसे input और output के लिए इस्तेमाल करते हैं नाम है इसके input output it indicates the input of data from user or displaying result to user ये input करते वक्त शो करता है यूजर से data को और जब output के सी result को करता है लास्ट पे हमारा है ये circle जिसे connector कहते हैं If a flow chart does not fit on a page अगर कोई flow chart एक page पे मुकमल ना हो रहा हो then we use connector to connect parts of a flow chart तो तब हम इसको इसको इस्तमाल करते हुए एक page को दूसरे page से जोडने के लिए flow chart में इस्तमाल करते हैं of a flow chart on different pages तो तीन पे पेजिज्ज पे अगर हम इसे मुहीत हो उमारा फ्लो चार्ट तो हम इसको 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 इसे किसे इसे मुहीत हो पर चोटा सा लेक्शर था उमीद है आपको समझ आ गई होगी से रिवाइस किजी कह अला आफ़स्ट